मुझा जण कल्यान महासबा कानपुर्णगर के तक्पुर्णगर महाराज ग्रहराज निशाद एवं महारशी कश्यप जेनती के अफजर पर गंगा बैराज इस्थित निशाद राज पार्क में एक भव्य आयोजन किया गया कारिकरम का उद्गाटन मुख्यातिती ने दीप प्रजिलित करते हुए किया कारिकरम में मिदावी छादर चत्राओं को सम्मानित किया गया और प्रतिष्ठित कलाकारो द्वारा सांस्कृतिक कारिकरम के माध्यम से लोगों को मनुरंजित भी किया गया सदीव वक्ताओं ने मारशी कश्चप एवं माराज निशाद राज की आरती करते हुए उनके जैजैकार पेन नारे लगाए और उनके द्वारा किये गये समाजिक कारियों का वर्णन किया इंग्जीनियर आकाश वर्मा ने आई हुए अतितियों का स्वागत करते हुए अपने समीती के सदस्यों के साथ उनका अभिनंदन किया जिसमें मुख्य अतिती डॉक्तर बिनूत कुमार, बिंद विधायक, मिरजापुर, पूर्व विधायक राम कुमार निशाद और मुख्य वक्ता चौदरी लोटन राम निशाद रहे प्रमुख वक्ता के रूप में राम नारान निशाद और किरन लोधी ने लोगों को संबोधित किया कारेकरम का संचालन राम सजीवन निशाद और अधिक्षिता सुकलाल निशाद ने किया विशिष्ट अतिती एडवोकेट राम कुमार ने समाज को एक जुट करने पर जोड़ दिया मुख्य वक्ता चौदरी लोटन राम निशाद ने समाजिक आंधूरन करने में अहम उनका निभाने के लिए प्रेरित किया और कहा कि सिक्षा शेरनी का दूध है और हमें जरूर पीना चाहिए कारिक्रम में आकाश वर्मा, अवदेश निशाद, देवेंदर सिंग भोले, राजा राम पाल, आलोक मिश्रा, राजिश दिवेदी, किरन लोधी, अंजली वर्मा, महावीर निशाद, श्रमन कुमार नि निर जिनिशाद, मुकेश कश्यप, राजेश कश्यप, पत्रकार सहित, कई गड़मान व्यत्ती उपस्तित रहे। महां दनुदर्गी अवरे खलब्यजी, अपनी वित्वत्ता के बलभार्ती धर्ती पलंग्रेजों को नत्वस्तक कड़ा कर अपनी सर्त मुल्वाने वाली, कलकत्ता की महाराणी राज्वरी केवण जी, नारत खो गुरु ग्यान देने वाले, कानू केवण जी, बुरूशि महां दनुदर्गी अवरे खलब्यजी, बिश्वकी चौथी भारत की पहिवी कांतिकारी महिला, नारी शक्ती की प्रतीव सामाजिक ज्यार, ज्यार को दुबा कर देश की आजादी की ख्रांती को आगे बढ़ाने वाले, समाधार निशाद लोचन मल्ला, और मुझावरा कांड की अगवाई करने वाले, लोटर राम निशाद, राष्टी सचिव, राष्टी निशाद संग, आज जो है की स्रिष्णी रचाईता महर्षी कष्यप जी और राम को बनबास्काल में सरन देने वाले, सिंगवेरपूर के महराज अधिराज, महराज गूराज जैंती का कार्कम जो है निशाद पार्क, कानपूर में अगंगा बहराज पर आयोचित किया गया है, उसी कार्कम में मैं सिरकत करने के लिए, मैं गाजीपूर से आप लोगों के बीच में आया हूँ.